Hello followers, मैं हूँ Kavita, मेरे cooking channel Kavita की रैसोई में आप सबका फिर से स्वागत है Friends, हर कोई healthy खाना पसंद करता है, तो आज मैं आप सभी के लिए healthy breakfast की recipe लेके आई हूँ ये breakfast खाने में बहुती स्वाधिस लगता है और बहुती जटपड बन जाता है इसे आप बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं, आपका मन करें तो लंच और डिनर में भी आप इसे खा सकते हैं अगर आपको ये healthy breakfast की रेसेपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजे, सेर कीजे, कमेंट कीजे और मेरे चैनल कोईता की रसुई को सब्सक्राइब कीजे और इसके साथी साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजे जिसे आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे अब healthy सा breakfast बनाने के लिए हम चलेंगे कीचन की और healthy breakfast बनाने के लिए मैं ये बारिक वाली सूजी हाफ कप के करीब यूज कर रही हूँ और इसके अंदर मैं 1 फोथ कप के करीब दही एट करूँगी अब इसके अंदर मैं 2 टेबल स्पून के करीब वाटर एट करूँगी और सूजी और दही को हम अच्छे से mix कर लेंगे अब आप देख सकते हैं कि हमारा सूजी और दही भी अच्छे से mix हो चुका है अब इसे हम cover करके 10 मिनट के लिए रख देंगे कि हमारी सूजी जो है वो अच्छे से फुल जाए अब हमारे नास्ते को और भी healthy बनाएगा ये साबू दाना मैंने ये 1 फूट कप के करीब साबू दाना लिया है साबू दाने को मैंने पौने घंटे तक भीगा के रखा हुआ था आप देख सकते हैं कि हमारा साबू दाना कितने अच्छे से match हो रहा है अब हम चलते हैं next process में अब हम इस साबू दाने का पेश्ट तयार करेंगे तो उसके लिए हम mixi jar का छोटा jar यूज करेंगे अब साबू दाना को मैंने mixi jar के अंदर add कर दिया हुआ है अब इसके अंदर हम थोड़ा सा water add करेंगे और इसे अब हम grind कर लेंगे एकदम smooth सा हमें paste ready करना है इसका अब हमारे साबू दाने का smooth सा paste ready हो चुका है आप देख सकते हैं और 10 मिनट हो चुके हैं हमारे जो सूजी है वो भी फूल चुकी होगी अब हमारी सूजी भी अच्छे से फूल चुकी है अब इसके अंदर हमने जो साबू दाने का paste ready किया है वो add करेंगे साबू दाने हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है और ये नास्ता आप बना के खाएंगे तो दिन भर आपका पेट भरा रहेगा अब मैंने साबू दाने का paste add कर दिया हुआ है अब इसमें हम बाकी के और ingredient add करेंगे तो मैंने ये वन मीडियम साइस का onion लिया है उसे बारिक चॉप कर लिया है इसे हम add कर देंगे एक हरी मिर्च को मैंने इस तरीके से बारिक कट कर लिया हुआ है और एक छोटे से अद्रक के तुकड़े को मैंने ग्रेट कर लिया हुआ है बारिक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया छे से साथ मैंने ये करी पत्ते लिया है करी पत्ते को मैंने इकड़म बारिक कट कर लिया है इस तरीके से बारिक कट करके करी पत्ता एट करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है करी पत्ते कर नास्ते के अंदर अब इसके अंदर हम अपने टेस्ट के अकॉरिंग नमक ए कि एक भी लम्स ना रहे इसके अंदर अभ सारे सामगरिया अच्छे से कल तरह से सभ्षाट खुकी है अब इसके अंदर हम ठोड़ा ठोड़ा करके वाटर करें जिस तरिके से करते हैं उस तरीके का हमें इसका बैटर रेड़ी करना है एक साथ वाटर इसके अंदर एड़ ना करें थोड़ा थोड़ा करके वाटर एड़ करें यह नास्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही है और जटपट बन जाता है और अगर आप बच्चों के अब हमारा बैटर जो है वो रेड़ी हो चुका है आप देख सकते हैं मैंने एक कप के करीब वाटर लिया था बैटर रेड़ी करने के लिए इतना वाटर बच चुका है अब हम चलते हैं नेक्स ब्रोसेस में गैस में मैंने नॉम्चिक तवा रखा है गरम होने के लिए तव हमें slow करके रखा हुआ है अब मैंने जो नास्ते का बैटर रेड़ी किया है वो इसके अंदर में एक कल्चुल के करीब आड़ करूंगी तवे पे और इसे हम spread कर लेंगे तवे के उपर हमें कोई भी ऑईल या बटर यूज नहीं करना है इस समय इसे हम इस तरीके से spread कर लेंगे अब मैंने इसे spread कर दिया हुआ है अब गैस का flame हम medium कर देंगे medium flame पे हमें इसे पताना है अब इसके side में मैं थोड़ा सा oil इस तरीके से डाल दूँगी और ये उपर से dry हो जाएगा तब उसके बाद हम इसे पलटेंगे अब आप देख सकते हैं कि ये उपर से dry हो चुका है अब इसे हम पलट लेंगे बहुत ही साधानी से इसे पल्टे कि ये टूटे नहीं आप देख सकते हैं कि ये नीचे से कितने अच्छे से सिख चुका है अब दुसरे साइड भी इसी तरीके से ब्राउन होने तक हम इसे सेकेंगे अब इसे हम पलट के देख लेते हैं कि ये नीचे से भी अच्छे से सिख चुका है कि नहीं आप देख सकते हैं कि ये नीचे से भी अच्छे से सिख चुका है इसी तरीके से बाकी के सारे हम बना के तयार कर लेंगे फ्रेंज अब हमारा healthy सनास्ता बनके तयार हो चुका है आप इस recipe को जरू ट्राइए कीजे आपको जरू पसंद आएगी और अपने एक्ष में नीचे comment box में जरू शेयर कीजे मेरे वीडियो को like कीजे, share कीजे, comment कीजे और मेरे चैनल का उद्या की रेसी को subscribe कीजे तो फ्रेंज फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए फ्रेंज गुडबाई